Hello everyone, good morning. This video in regards of RBI Assistant pre exams. जैसा कि आप सभी ने देखा होगा कि 21st को RBI exam का जो प्रीलिम्स होने वाला है उसके एडमिट कार्ड आ चुके हैं, जिसके लिए मैं अभी नंबर सीरीज की प्रैक्टिस करवा रही थी। तो ये वीडियो अब है कि आपको RBI assistant का जो एग्जाम है उसको कैसे फोकस करना है और कैसे देना है और आप किस सेक्शन को कैसे अटेंड कर सकते हैं जिससे आप मैक्सिमम मार्क्स गेन कर सके। क्योंकि जो RBI exam है ना उसका कट ऑफ 77 ऐसे कुछ जाता है, मींस अबव 75, 80s ऐसे कट ऑफ जाता है, 81, 82 डिपेंड्स। तो ऐसे एग्जाम इसका कट ऑफ जाता है। तो उस हिसाब से आपको इस एग्जाम को कैसे अपने आप में फोकस करना है वो ध्यान देना है, ठीक है। इसमें मैं आपसे पूरी स्ट्रैटेजीज बताने वाली हूँ, पेपर में क्या आता है अलग से और क्या नहीं आएगा, किस क्वेश्चन को आपको करना है किसको नहीं करना है, ये मैं आपको बहुत ही क्विकली एक वीडियो देने वाली हूँ। इसमें पूरा मींस डिटेल एनालिसिस है कि आपको पेपर कैसे अटेम्प्ट करना है, क्योंकि ये बिल्कुल लास्ट मिनट स्ट्रैटेजीज है, क्योंकि 26 और 27 को ऑलरेडी एग्जाम होने वाले हैं आप सभी के। ओके, सो नेक्स्ट हम चलते हैं कि जो हमारा पेपर पैटर्न है सबसे पहले क्या रहेगा। इसमें हमारा इंग्लिश आने वाला है 30 मार्क्स का, मैथ्स आना है 35 मार्क्स का और रीजनिंग आना है 35 मार्क्स का। टाइम ड्यूरेशन जो है सारे सेक्शंस का अलग अलग है, 20 मिनट्स 20 मिनट्स 20 मिनट्स। मतलब कोई भी जो प्री एग्जाम होता है बैंक से रिलेटेड उसमें क्या होता है, एक्सेप्ट RRB exam, जो भी एग्जाम प्री होता है बैंक से रिलेटेड उसमें हमारा होता ये है कि 60 मिनट होता है आपका टाइम ड्यूरेशन और 100 मार्क्स होते हैं आपके। थ्री सेक्शंस होते हैं, थ्री सेक्शंस होते हैं। ये पूरा टाइम ड्यूरेशन होता है, आपको ऐसे करना होता है। नेक्स्ट हम चलते हैं कि अब हमको पेपर कैसा करना होता है। 99% टाइम ये होता है कि जो आपको फर्स्ट सेक्शन मिलेगा वो इंग्लिश मिलने वाला है और यहीं पे सारा खेल हो जाता है। यदि आपकी इंग्लिश बहुत अच्छी then well and good, go for 30, क्योंकि RBI assistant में इंग्लिश बिल्कुल भी टफ नहीं आती है, बहुत नॉर्मल इंग्लिश आती है। मतलब एक नॉर्मल बच्चा जो एवरेज बच्चा है ना वो भी आराम से इसकी इंग्लिश कर सकता है और 20 to 25 marks score कर सकता है विदाउट एनी प्रॉब्लम। जो एवरेज बच्चा है वो भी ऐसा कर सकता है, ठीक है। अब उसके बाद क्या होने वाला है हमारा, हाँ, इसके बाद आपने ऐसे अटेम्प्ट कर लिया। अब इंग्लिश के सेक्शंस में हम क्या देखेंगे कि सबसे पहले तो क्या होगा, आरबीआई की जो स्टोरी होती है ना वो एज कंपेयर टू जो मतलब आरसी होता है वो स्टोरी बेस्ड आरसी होता है। मैंने खुद ने अपना पेपर जब आरबीआई का दिया था, प्री दिया था उसका, और जब मैंने इसको क्वालिफाई किया था, उसमें आपका जो स्टोरी होगा ना, मतलब जो आरसी होगा वो स्टोरी बेस्ड होने वाला है। ये आपका 10 मार्क्स का आता है मैक्सिमम टाइम, कभी कभी 7 to 8 marks very करता है, ठीक है, ये आएगा। उसके बाद आपको 5 मार्क्स के पैराजम्बल मिलने वाला है। ओके, 5 मार्क्स का पैराजम्बल मिलने वाला है। अभी हम ऐसे लेके चल रहे हैं कि 10 मार्क्स का यदि हमने आरसी ले लिया है, 5 मार्क्स का पैराजम्बल ले लिया है, तो उसके बाद हमको अब क्या मिलने वाला है, ये हो गया। इनके बाद ये हमारे यहाँ से 15 मार्क्स हो गए। अभी हमको 15 मार्क्स का और देखना है। आपको 5 मार्क्स का एरर मिलेगा, डायरेक्ट एरर होगा, ये तो कहीं भी नहीं जाएगा, किसी भी एग्जाम में कोई भी पैटर्न चेंज हो जाए ना, एक आरसी और एक एरर, बिल्कुल कांस्टेंट क्वेश्चन है इंग्लिश के। ओके, तो आरसी को आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है, अच्छे से पढ़ना है, एंड में अटेम्प्ट करना है। वैसे मैं बताऊं तो मैं तो सबसे पहले आरसी अटेम्प्ट करती हूँ क्योंकि उससे सॉलिड मार्क्स होते हैं। क्या होता है, कई बार हम जो इंग्लिश सॉल्व करते हैं ना, मोस्ट 80% किड्स जो हो रहे हैं या बच्चे जो हैं वो इंग्लिश कैसे सॉल्व करते हैं, ये अच्छा लग रहा है तो इसको लगा दो, ऐसा नहीं है। क्योंकि जो बच्चों के पेपर रुकते हैं ना वो सिर्फ रुकते हैं इंग्लिश सेक्शन की वजह से, मतलब आईबीपीएस और इन सब के जो पेपर रुकते हैं वो इंग्लिश सेक्शन की वजह से रुकते हैं। मैथ्स और रीजनिंग सबका ऑलमोस्ट सेम होता है। जो आपका मेन रोल प्ले करता है ना वो इंग्लिश ही करता है किसी भी एग्जाम में, तो ध्यान से करना, भले इसको एक्यूरेट करना है। यदि आप 20 क्वेश्चन भी कर रहे हो ना वो एक्यूरेट होना चाहिए। मैं कभी नहीं बोलती कि आप इंग्लिश में जाके 30 अटेम्प्ट करो, यदि आपकी इंग्लिश अच्छी नहीं है बिल्कुल मत करो। मैंने हमेशा इंग्लिश में 20 to 22 इसको मतलब अटेम्प्ट किया है, उसके बाद मुझे 17 मार्क्स आए हैं इस पेपर में, 17 to 18 marks इसके प्री में मैंने स्कोर किया है, और इससे ज्यादा मैं कभी उम्मीद नहीं करती इसमें, क्योंकि जो होता है ना इंग्लिश में तुक्के लगाने से अच्छा है कि आपको जो आता है वो अटेम्प्ट करो, मीन्स वो करो। 5 एरर होगा, 5 पैरा होगा, इससे क्या हो गया आपके 20 मार्क्स हो गए। अब 10 मार्क्स में जो आजकल ट्रेंड चल रहा है, एक वो जो क्वेश्चन आता है कि आपको सेंटेंस रहेगा वो जम्बल्ड फॉर्म में रहेगा या एरर फ्री, मतलब एक कोई सेंटेंस एरर फ्री होगा, एक क्लोज टेस्ट हो जाएगा, 5 मार्क्स का क्लोज टेस्ट हो जाएगा।
ये फिक्स हो गए, मतलब 10 marks RC, 10 marks parajumble, sorry 5 marks parajumble, 5 marks for error and 5 marks for हमारे किस में हो जाएंगे क्लोज टेस्ट में। ये तो हमारा इंग्लिश का फिक्स हो गया, इतना हो गया 25 मार्क्स। अब क्या होता है, जो 5 मार्क्स बचते हैं ना, यहाँ से गलती हम चालू करते हैं। कई बार वो 5 मार्क्स में क्या होते हैं, एक छोटे छोटे सेंटेंस को जम्बल्ड फॉर्म में दे देते हैं, मतलब एक पूरा सेंटेंस 1 मार्क्स का होता है, पैराजम्बल हमको 5 मार्क्स का मिलता है। दूसरा जो एक पैटर्न चल रहा है इंग्लिश में वो ये चल रहा है कि वो रहेगा पैराजम्बल ही, बट वो एक कंप्लीट सिर्फ सेंटेंस होगा, पूरा एक पैराग्राफ नहीं होगा, सेंटेंस होगा जिसको वो 1 मार्क में देने वाले हैं, ठीक है। वो पैटर्न आपको मिल सकता है। कभी कभी आपको वैसे तो आरबीआई और एसबीआई में मोस्ट ऑफ the time आपको मिल जाता है कि spot the error that is based on the sometime spelling mistake, मतलब कोई भी जो चीज दी है, मतलब जो एक सेंटेंस दिया है उसमें वर्ड्स दिए रहेंगे, बोल्ड करके वर्ड्स दिए रहेंगे बोल्ड फॉर्म में, उसमें एरर हो सकता है, मींस स्पेलिंग मिस्टेक हो सकती है। सेकंड जो रहेगा कि कोई दो वर्ड्स हैं वो एक दूसरे से इंटरकनेक्ट, मतलब इंटरचेंज प्लेसेस पे लिखे हुए हैं, means like complete, this is complete sentence, one word is here A, one word is here, one word is here and one word, these 4 words are written in bold letters. अब क्या होगा, जब ये बोल्ड लेटर्स में लिखे होंगे ना ये वर्ड्स, तो पता चला कि जो बी की प्लेस पर आना है वो एक ही प्लेस पर लिखा है, जो एक ही प्लेस पर आना है वो बी की प्लेस पे आना है लिखा हुआ है। समटाइम्स बी और C, B D, anything can happen, तो इनमें से वो वेरी कर जाएगा। ये आपका होने वाला है इंग्लिश का। सेकंड चलते हैं मैथ्स की तरफ। अच्छे से करो ये सेक्शन, सबको आता है, मतलब मुझे तो ऐसा लगता है मैथ्स सबको आती है, क्योंकि मैथ्स एक चीज है जो आती ही है आपको, उसमें कोई वो दिक्कत ही नहीं है। अब मैथ्स में क्या होने वाला है, सबसे पहले आरबीआई है। सिंप्लीफिकेशन में थोड़ा सा इस पेपर में डाउटफुल होता है, फिर भी 5 मार्क्स हम रख सकते हैं। सबसे पहले जाके आपको सिंप्लीफिकेशन करना है, ठीक है। सिंप्लीफिकेशन कर लिया आपने, उसके बाद आपको मिलेगा 5 नंबर का सीरीज। अब इस सीरीज में क्या होगा, जो आपके 5 नंबर का सीरीज होगा ना, 5 क्वेश्चंस होने वाले हैं। 3 क्वेश्चन तो बहुत इजी होंगे, 3 क्वेश्चंस इजी, 2 क्वेश्चंस आप फर्स्ट जाओगे, मॉडरेट होंगे, मॉडरेट होंगे, 2 क्वेश्चंस जो होंगे वो मॉडरेट होंगे। अब ये जो 3 क्वेश्चन है ना, ये आपको कर लेने हैं 1 मिनट में, इजीली हो जाते हैं, क्योंकि सीरीज के पैटर्न जितना मैंने आपको पढ़ाए हैं, अभी कुछ कुछ क्वेश्चन मैंने कराए, टोटल 8-10 पैटर्न है इन लोगों के पास एग्जाम लेने के बाद, यही पैटर्न आता है और कुछ नहीं आता है।
ये थोड़े से आपको फंसाएंगे तो इसमें आप 50 सेकेंड्स और ले सकते हैं, और 50 सेकेंड्स तो नहीं बोलूंगी मैं, 30 सेकेंड्स मीन्स आपको क्या करना है ना, 2 मिनट में अपना पूरा सीरीज खत्म कर लेना है। मैक्सिमम 1.5 मिनट्स टू 2 मिनट्स में आपको सीरीज कर लेना है, इससे ज्यादा टाइम नहीं देना है सीरीज को। और सिंप्लीफिकेशन भी आपको 2 मिनट में ही खत्म करना है, तभी आप मैथ्स में किधर पहुंच पाओगे। जो हमारा मैथ में अर्थमेटिक पोर्शन होगा ना, मतलब जो मिसलिनियस क्वेश्चन आएंगे, आप तभी उन पर पहुंच पाओगे, और उन पर पहुंचना बहुत जरूरी है आजकल के एग्जाम में लेकर, क्योंकि जिस हिसाब से पेपर पैटर्न बढ़ रहे हैं और मैक्सिमम बच्चे जो हैं वो इंग्लिश में एवरेज हैं, उनके लिए मैं बता रही हूँ कि आपको सिंप्लीफिकेशन मतलब आपको अब डिपेंड नहीं रहना है कि भाई ऐसे कर लो, मिसलिनियस से 10 नंबर का आना है तो इसको हम छोड़ देते हैं, बाकी के जो हमें ना 25 नंबर मैथ्स में पूरे ले आएंगे। कहाँ से? डीआई से ले आएंगे, सिंप्लीफिकेशन से ले आएंगे, अपने इक्वेशन से ले आएंगे, और क्या बचा अपना सीरीज बचा, कभी कभी डीएस भी आ जाता है, तो इनसे हम ले आएंगे। नहीं, आपको जाना ही पड़ेगा अर्थमेटिक पर, आपको मिसलिनियस अटेम्प्ट करना पड़ेगा। मैं सिर्फ इतना आपको मतलब अफोर्ड करती हूँ कि आपको यदि कोई भी एग्जाम अब प्री क्वालिफाई करना है ना, जो ट्रेंड चल रहा है लास्ट 2 ईयर से जो मैंने किया है कि आपको यदि अब कोई भी क्वालिफाई एग्जाम करना है तो आपको 30 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने पड़ेंगे मैथ्स में, मिनिमम 30 क्वेश्चन आपको मैथ्स में अटेम्प्ट करने पड़ेंगे प्री एग्जाम में, और ये हो जाते हैं, बिल्कुल भी टफ नहीं है इनका होना, ये बहुत आराम से होते हैं। जो डीआई होती है ना, डीआई ज्यादा से ज्यादा क्या होगी, इधर सर्कुलर और टेबल बेस्ड डीआई होती है। प्री एग्जाम में इतना ही आता है, ज्यादा से ज्यादा बार ग्राफ आ जाएगा। सर्कुलर is pie chart, ये आपका डीआई आने वाला है, ये 10 मार्क्स का हो जाएगा। तो हम ऐसे रफली कैलकुलेट कर सकते हैं 10 मार्क्स का डीआई का, क्योंकि rbi exam है तो हम 2 डीआई इसमें एक्सपेक्ट कर सकते हैं, आती ही है। 5 marks equation, 5 marks series, 20 marks तो हमारा ये हो गया, 5 मार्क्स सिंप्लीफिकेशन ये हो गया हमारा 25 मार्क्स, 10 मार्क्स का हमारा आने वाला है अर्थमेटिक आएगा, और इसको हम बोल सकते हैं मिसलिनियस। ठीक है, अब इस 10 मार्क्स में भी क्या होने वाला है ये मैं आपको बता देती हूँ। 1 question from boat and stream, definitely 1 question from profit and loss, One question is from profit and loss, ये भी आने वाला है एक क्वेश्चन यहाँ से। और आने वाला है आपका क्वेश्चन, एक और क्वेश्चन आपको एवरेज से मिलेगा, एक मिलेगा आपको एज से, ये आपको क्वेश्चन मिलेंगे और ये श्योर शॉट होते हैं। बोट स्ट्रीम मैंने बिल्कुल पढ़ाया है, बहुत अच्छे से पढ़ाया है। प्रॉफिट लॉस मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया है, मतलब आपको जैसे पेपर में मिलने वाले हैं। एजेस और एवरेज मैं नहीं कर पाई क्योंकि वो मुझे वायरल हो गया था, तो मैंने कुछ दिन वीडियो शूट नहीं किया है और अब पेपर आ गया है तो मैं वो अपना SBI clerical में कंटिन्यू करने वाली हूँ। ओके, ये आपको इतना ध्यान रखना है। यदि यहाँ 5 नंबर का DI आता है, 5 नंबर का DI आता है, तो जो आपका वेटेज बढ़ेगा ना वो यहाँ 15 हो जाएगा, मतलब वो हो जाएगा फिर 20 और 15। 15 आपको मिसलिनियस मिल जाएगा, मीन्स जो भी आपके पूरा रहेगा ना, ये जो क्वेश्चंस रहते हैं सारे वो मिल जाएंगे, अर्थमेटिक वाले मिलेंगे, और 20 क्वेश्चन आपको मिलेंगे DI, simplification, equation, इन सारी चीजों से आपको मिल जाएंगे। लेकिन मोस्ट प्रॉब्ली ये होता ये है 25 + 10 का होता है। 10 में से आप इजीली 5 स्कोर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो सब टॉपिक हमने आराम से पढ़े होते हैं। तो ये आपको ऐसे ध्यान रखना है। Number series most of the time मुझे तो ऐसा लगता है ये जो आने वाली है, मतलब इसमें तो मिसिंग नंबर सीरीज ही आती है। अब पेपर पैटर्न पर भी डिपेंड करता है, कई बार उसमें ऐसा होता है कि वो रॉन्ग नंबर सीरीज देते हैं। अब नेक्स्ट हम चलते हैं अपना रीजनिंग की तरफ। रीजनिंग में तो सीधा है, 20 मार्क्स को आपको मिलेंगे पजल प्लस सिटिंग अरेंजमेंट, ये आपको सिटिंग अरेंजमेंट मिलेगा, और आपको 15 मार्क्स के मिल जाएंगे मिसलिनियस। ये यहाँ भी ऐसा खेल हो सकता है कि ये 25 और 10 हो जाए, कि आपको ये 10 मिले और ये आपको मिल जाए 25, लेकिन ये ऐसा नहीं होता है, ये मैक्सिमम टाइम 20 ही होता है, क्योंकि आपका ये जो 15 मार्क्स होता है ना, इसमें देखो क्या आएगा, 15 मार्क्स में आपको मिलेगी एक alpha numeric series, alpha numeric series बहुत इजी होती है, सबसे पहले इसको ही अटेम्प्ट करना है। 5 मार्क्स बिल्कुल सीधे सीधे होते हैं। अल्फा न्यूमेरिक होगी या सिर्फ अकेले न्यूमेरिक सीरीज होगी, कुछ तो ऐसी भी सीरीज मिलेगी, एक सीरीज वो जरूर मिलेगी। 5 मार्क्स आपके ये कंप्लीट हो गए। 5 मार्क्स सिलॉक्स आएंगे आपके, 5 मार्क्स इनइक्वालिटी आएगा। अब क्या हो गया है, एग्जामिनर थोड़ा सा चालू हो गया है तो इन दोनों में से कोई एक मिस कर देता है, क्योंकि वो डायरेक्ट 15 मार्क्स, उनको पता है बच्चे यहाँ से 15 मार्क्स ले आएंगे, तो वो यहाँ से कोई एक मिस कर देता है और उसकी जगह वो क्या करेगा, 3 नंबर का आपको ब्लड रिलेशन देगा।
ये फिक्स क्वेश्चंस हैं बिल्कुल जो आने ही हैं। और रीजनिंग ऐसा सब्जेक्ट है, मतलब मेरा फेवरेट सब्जेक्ट हमेशा से मैथ्स रहा है, लेकिन रीजनिंग में मैंने 35 स्कोर किया है मैक्सिमम एग्जाम में। और रीजनिंग 20 मिनट से कम में भी हो जाता है। वो टाइम स्लॉट का अब ड्यूरेशन मतलब आ गया है, जब ड्यूरेशन नहीं हुआ था तो रीजनिंग के लिए 17 टू 18 मिनट बहुत सफिशिएंट होते थे ये करने के लिए, मतलब 35 क्वेश्चन करने के लिए। बस ये है, आपको यदि पजल नहीं बन रहा है बिल्कुल छोड़ दो, मैं बिल्कुल बोलूंगी छोड़ दो, टाइम वेस्ट नहीं करना है। हाँ, अब तो टाइम स्लॉट आपका फिक्स्ड है कि आपको 20 मिनट्स करना है, तो इसमें बाद में जाइए। अब पजल पर जब हम आते हैं तो रीजनिंग में क्या होने वाला है कि आपको यहाँ पर 5 से 7 मिनट में अपना मिसलिनियस करना है। उसके बाद आपको पजल्स में पॉसिबिलिटी बनानी पड़ेगी, एक या दो पॉसिबिलिटी बनानी पड़ेगी। ज्यादा स्ट्रक मत करना किसी में, आपको प्रेशर में नहीं आना है उसमें कि नहीं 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 ये तो मेरा बहुत ही स्ट्रांग एरिया है, मैं इसमें नहीं कर पाऊंगा तो ये मेरी इंसल्ट हो जाएगी। नहीं, आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, क्योंकि आरबीआई का वैसे भी सीट्स कितनी कम होती है, उसके बाद कट ऑफ कितना जाता है, ये सब देखना पड़ता है प्रॉपर। ओके, तो ऐसे ऑल the best, exam बहुत अच्छे से करके आना, होप सारे लोग बहुत अच्छा करें एग्जाम। और उसके बाद प्रैक्टिस जारी रखो, ऐसा नहीं कि 26-27 तक मैं और ऐसे शॉर्ट शॉर्ट वीडियो लेके आने वाली हूँ। मैं बहुत लेंथी वीडियो कभी नहीं लाने वाली, मैं हमेशा 5, 10, 15, 20 मिनट मेरे वीडियो की मैक्सिमम लेंथ होने वाली है। Okay, thank you.